जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार पॉलिटेक्निक 2023 का कट ऑफ कितना जाएगा। दोस्तों आज का जो वीडियो है यह संपूर्ण निचोड़ वीडियो है। इसमें कौन-कौन से टॉपिक पे बातें करने वाले हैं, सबसे पहले कट ऑफ कितना जाएगा उस पर बात करने वाले हैं। साथ ही साथ ये भी बात करने वाले हैं कि अभी जो दो दिन बचा हुआ है उसमें कैसे क्या पढ़ना है, उसके बाद तुक्का कैसे लगाना है। आखिर रामबाण भी तो उपाय चाहिए, ब्रह्मशास्त्र भी तो आप सभी को चाहिए कि मान लीजिए पढ़ाई किए वो क्वेश्चन नहीं टकराया तो उस समय तुक्का आप सभी कैसे लगाएंगे, वो भी तजुर्बा आप सभी को बताने वाले हैं। उसके साथ रिवीजन कैसे करना है वो सभी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन आप सभी को गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन जरूर दिला देगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना जाएगा, अनुमानित कितना है, 2022 में कितना गया था और 2023 में कितना जाने वाला है, ये पहले जान लेते हैं। देखिए हर साल बिहार पॉलिटेक्निक का जो कट ऑफ है वो लगभग लगभग सेम रहता है। सेम का मतलब है कि 90 क्वेश्चन बिहार पॉलिटेक्निक में पूछा जाता है, जो फिजिक्स से, केमिस्ट्री से और मैथ से पूछे जाते हैं 30-30 नंबर के। तो उसमें सबसे ज़्यादा जो है ना कट ऑफ जो जाता है, हम अच्छा गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज की बात किया जाए, जैसे कि पटना हो गया, government polytechnic college Patna, Muzaffarpur, यह सभी जो कॉलेज है, यह सभी कॉलेज में सिर्फ और सिर्फ अगर आप 90 प्रश्न में से अगर आप 50 प्रश्न सही कर लेते हैं ना तो 100% आपको टॉप 1 टॉप 5 के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन मिल जाता था। ये जो है ये डाटा 2022 का है, 21 का है, 20 का है। लेकिन इस बार का कट ऑफ क्या रहेगा, आपके मन में जो डाउट है कि आखिरकार 2023 में एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगा, तो सेम यही कट ऑफ रहने वाला है, थोड़ा सा आगे बढ़ सकता है। मतलब 90 में अगर आप 55 लाते हैं तो टॉप 5 के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन हो सकता है, 45 भी लाते हैं तो हो जाएगा। और एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ पास होने के लिए कम से कम कितना नंबर लाना होगा कि बिहार पॉलिटेक्निक के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन मिल जाए, तो कम से कम 35 नंबर, आप सभी को कम से कम 35 नंबर लाना होगा। बिहार पॉलिटेक्निक के गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना है तो 90 क्वेश्चन में 35 को क्वेश्चन को सही करना है, जो कि काफ़ी ज़्यादा आसान है। 50% से भी कम आप सभी को क्वेश्चन को सही करना होता है। मान लीजिए अगर आपका केमिस्ट्री वीक है छोड़ दीजिए, मैथ वीक है छोड़ दीजिए, फिजिक्स वीक है छोड़ दीजिए, कोई दो सब्जेक्ट पर कमांड कर लीजिए, एग्जाम में दे दीजिए। तीस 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 क्वेश्चन पूछा जाता है, अगर बीस बीस भी बनाइएगा तो 40 क्वेश्चन बनाकर आप गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन ले लीजिएगा। इतना आसान तरीका है कि आप आसानी से ले लीजिएगा, ठीक है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात किया जाए तो आप सभी का 35 नंबर, संपूर्ण एक बात में बताया जाए तो आप सभी को 35 नंबर लाना होगा गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज एडमिशन लेने के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि अंतिम समय में क्या पढ़े।
देखिए, समय आप सभी ने जितना भी बिताया पढ़ाई के साथ, जितना भी बिताया रील्स के साथ, जितना बिताया आप सभी व्हाट्सएप स्टेटस के साथ, जो समय बीतना था वो बीत चुका है। अब बचा दो दिन, आपको क्या पढ़ना है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो अभी आप सभी के पास दो दिन बचा हुआ है, तो दो दिन आप सभी कुछ नहीं करें, सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को लगाएं। अब आप सभी के मन में डाउट आ रहा होगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को क्यों लगाना चाहिए। तो दोस्तों, हर साल जो है, हर साल नए नए क्वेश्चन बनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। कोई भी एक सीमित जो सिलेबस होगा, सीमित सिलेबस में से कितना क्वेश्चन को निकाला जाएगा। लगातार 16 साल से लगातार पूछा जा रहा है बिहार पॉलिटेक्निक में। तो आप सभी को इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ही देखने को मिल जाएगा। तो आप सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगातार दो दिन बचा हुआ है, दो दिन में कम से कम दस साल का लगा दें। अब आप सभी के मन में ये भी डाउट आ रहा होगा कि sir previous year question paper मिलेगा कहाँ से। तो आप सभी के लिए हमने पूरा निचोड़ लाया है दस साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। दस साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है। आप सभी को वहाँ पर फिजिक्स का, केमिस्ट्री का और मैथ का पूरा अच्छे से आप सभी के लिए हमने पीपीटी बना दिया है। ठीक है, आप सभी के लिए हमने पीपीटी बना दिया है। आप सभी को करना क्या है कि इस नंबर पर nine five zero seven five eight three one eight one इस नंबर पर आप सभी को मैसेज करना है, व्हाट्सअप करना है कि सर मुझे ये पीपीटी चाहिए previous year question paper Bihar polytechnic का, तो मैं आप सभी को व्हाट्सअप कर दूंगा। इसका बहुत बहुत मिनिमम फीस आप सभी के लिए हमने रखा है, वो नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। आप सभी यकीन नहीं करेंगे, या आप इतना पढ़कर जाएंगे ना तो हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यह आप नाइन्टी नाइन रुपीज़ नहीं समझिए, यह आप सभी रामबाण समझे, यह बहुत ही लो फीस रखा गया है। ठीक है, अगर आप सभी लेना चाहते हैं तो अंतिम समय में क्या पढ़ना है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को। ठीक है, अब बात करते हैं तुक्का कैसे लगाएं। मान लीजिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पढ़ लिए, मॉडल सेट पढ़ लिए, सिलेबस कंप्लीट कर लिए, लेकिन वहाँ पर आपका ब्रेन जो है काम नहीं कर रहा है, डीएक्टिवेट चल रहा है, तो वहाँ पर आप सभी क्या करेंगे? तो वहाँ पर आप सभी का काम आएगा, वो आएगा तुक्का, कि आखिरकार तुक्का कैसे लगाए। तुक्का लगाने का भी बहुत अच्छे अच्छे हैं, आप सभी को कैसे तुक्का लगाना है वो जान लीजिए। तुक्का अगर सही से लगाएंगे तो तुक्का से ही आप सभी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन ले लेंगे। इसके लिए आप सभी को तीन स्टेप में मैं आप सभी को बताऊंगा। तीन स्टेप अगर आप फॉलो करते हैं तो हंड्रेड परसेंट तुक्का कैसे लगाएं उसमें आप सभी का hundred out hundred percent question सही होगा। या क्योंकि ये इसमें बहुत सारे स्टूडेंट इस तरीके से तुक्का लगाए हैं और उनका सही भी हुआ है। ठीक है, कैसे वो बताते हैं। सबसे पहले आप सभी को करना क्या है, फर्स्ट स्टेप में कि नब्बे क्वेश्चन बिहार पॉलिटेक्निक में पूछा जाता है, तो नब्बे क्वेश्चन में आप सभी को करना क्या है कि कितना क्वेश्चन आप सभी से बनता है। ऐसा तो हो नहीं सकता है कि 90 में 90 बनेगा ही नहीं, ऐसा हो नहीं सकता है। ज़रूर है कि आपका 10 15 20 क्वेश्चन जो है आप आसानी से बना लेंगे। तो मान लीजिए आप 15 क्वेश्चन को बनाते हैं या 20 क्वेश्चन को पकड़ के चले तो 20 क्वेश्चन आप सभी फर्स्ट स्टेप में बना लेते हैं। तो वो आप सभी का जो था वो अपने दिमाग से आपने पहले पढ़ रखा था, वो आपने बनाया है। इसमें कुछ बड़ी चीज़ें नहीं किया है आपने, यहाँ पर तुक्का नहीं लगाया है। सेकेंड स्टेप में आप सभी तुक्का लगाएंगे। तुक्का कैसे लगाना है, इसके लिए सबसे पहले आप सभी देखे होंगे कि बहुत सारे प्रश्न ऐसे होते हैं जिसमें ए, बी, सी और डी दिया रहता है, जो चार ऑप्शन दे रखा रहता है, लेकिन आप सभी को उसमें से दो ऑप्शन पर डाउट होता है और दो ऑप्शन पूरा बिंदास रहते हैं। आप सभी लोग दो ऑप्शन में साफ उस पर आपको मन लगता है कि नहीं जी ये दो ऑप्शन जो है इस सही नहीं होगा, यही दो ऑप्शन में से कोई एक सही होगा। ऐसे क्वेश्चन जो फंसते हैं स्टेप टू में, तो आप सभी क्या करना है, जो क्वेश्चन पर आपका गेस आ रहा है, मान लीजिए कि बी पर आपका मन कर रहा है कि बी जो क्वेश्चन है वो सही होगा, तो आपको बी ना लगाकर सी में ऑप्शन लगाना है। क्यों ऐसा लगाना है? क्योंकि गेस किया गया चीज़ें जो होता है वो परफेक्ट नहीं होता है, वो गलत ही होगा। ठीक है, गलत होगा। इसका रीज़न यही है कि अगर आपके पास अगर सही अगर गेस रहता तो आपको याद रहता, लेकिन आपका गेस किया गया चीज़ें जो होता है लगभग लगभग वो गलत ही होता है। अनुमानित चीज़ गलत ही होता है, पूरा राइट नहीं होता है। राइट अगर होता तो आपके दिमाग में याद रहता। ठीक है, तो करना क्या है स्टेप टू का कि ऑप्शन चार दिया रहता है, उसमें से आपका दो ऑप्शन बिल्कुल भी ऑप्शन नहीं होना चाहिए, आपका मन में ये डाउट आता है, और दो ऑप्शन पर डाउट आता है कि यही बी न तो सी होगा, तो जिस पर आप सभी का कंफ्यूजन है वो उस पर ना मारकर जो आप पूरा क्लीन एंड कार्ट है उस पर मारना है। ये रहा पॉइंट नंबर टू तुक्का लगाने का। अब आ रहा है पॉइंट नंबर थ्री कि तुक्का आखिरकार कैसे लगाए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है, ए बी सी और डी, ये चार ऑप्शन दे रखा है और एक प्रश्न है जिसमें चार ऑप्शन दे रखा है, चारों का चारों ऑप्शन आपका पूरा नया लग रहा है। यह आपने सोच रखा है कि यह क्वेश्चन तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं, यह क्वेश्चन हमने देखा ही नहीं, यह क्वेश्चन का टाइप हमने समझा ही नहीं। तो ऐसे में आप सभी को क्या करना है कि आपके क्वेश्चन, मान लीजिए यहाँ पर पंद्रह से बीस क्वेश्चन फर्स्ट स्टेप में आपने बना रखा है, दूसरा स्टेप में आप सभी ने दस क्वेश्चन कम से कम बना लिया है, जो बी सी करके ऑप्शन जो आपको समझ में आ रहा था ऑप्शनली। इसके बाद स्टेप नंबर थ्री में आप सभी को क्या करना है कि ए बी सी डी दिया रहा है, ऑप्शनल जो आप सभी को दे रखा है, तो ऑप्शनल में क्या कीजिए आप सभी लोग कि सबसे ज़्यादा आपके पैटर्न में, मान लीजिए आपका बी या सी या डी आपके कौन सा जो सेट है, set number B C D जो भी पेपर का सेट हो, उसमें जो ऑप्शन का सबसे ज़्यादा वेटेज सही हो उसको आप सभी को सही करना है। मान लीजिए आपका सेट नंबर डी है और उसमें जो है सबसे ज़्यादा ऑप्शन जो है आपका ए सही हो रहा है। और यह जो चार ऑप्शन दे रखा है वो ऑप्शन में एक को क्वेश्चन आप सभी को समझ नहीं आ रहा है तो आपको उसमें क्या करना है, सभी के सभी में ए मारना है। मान लीजिए तीस क्वेश्चन छूट रहा है तो तीस में ए मार देना है। इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे फ़ायदा ये होगा कि कभी भी एग्जामिनर जो होते हैं वो कभी भी ऐसा नहीं होते हैं कि ए का जो तीस, मान लीजिए आप तीस क्वेश्चन छोड़ रहे हैं तो ए का ही पूरा तीस क्वेश्चन ऑप्शन जो है ए लिखेंगे। ऐसा कभी नहीं होगा कि बी का जो है से तीस लिखेंगे, ऐसा कभी नहीं होगा कि सी जो ऑप्शन है उससे तीस होंगे। ऐसा हो सकता है कि ए से पाँच, बी से छः क्वेश्चन, सी से पाँच क्वेश्चन, ऐसे करके वो आगे पीछे करते हैं। तो अगर मान लीजिए सी तीस क्वेश्चन अगर आप सभी से नहीं बन रहे हैं, ए बी सी डी कोई ऑप्शन समझ नहीं आ रहा है, अगर आप ए मारकर चलते हैं, अगर छः भी क्वेश्चन अगर आप सभी का सही होता है, बीस क्वेश्चन वहाँ से आप लोगों ने सही कर रखा है और बी और सी के ऑप्शन में कंफ्यूजन में से दस क्वेश्चन आप सही कर रखे हैं और यहाँ से भी अगर पाँच छः क्वेश्चन सही कर लेते हैं तो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज सिर्फ और सिर्फ आप तुक्का मार के ही प्राप्त कर लेंगे। ठीक है, तुक्का कैसे लगाना है, सिंपल से एक बार और रिवीजन में बता दें। पहला कि जो आ रहा है वो कर लीजिए, दूसरा जो कंफ्यूजन है जिसमें ऑप्शन में उसको छोड़कर तीसरा में मारे, तीसरा जो एक भी क्वेश्चन के ऑप्शन समझ ही नहीं आ रहा है तो जो सेट है उसमें आपका जो जितना ज़्यादा वेटेज है उसको ए बी सी सबसे ज़्यादा जो वेटेज है उसको मार देना है। ठीक है, चलिए अब बात आता है लास्ट की, रिवीजन कैसे करें। रिवीजन भी ज़रूरी है, अंतिम समय की बात है तो रिवीजन इतना ज़रूरी है कि मत पूछिए। तो रिवीजन के लिए आप सभी को हमने कहा है कि पी वाई क्यू पढ़ना है। पी वाई क्यू इसलिए कहा है कि पी वाई क्यू से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं हर एक एग्जाम में। बात किया जाए एस एस सी हो, सेंट्रल लेवल का या रेलवे का, किसी भी एग्जाम की बात किया जाए तो सभी में जो है यहाँ की बोर्ड एग्जाम की बात किया जाए तो बोर्ड एग्जाम में भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लोगों ने लगा रखा है तो आप सभी ज़्यादा प्रयास करें, मॉडल सेट जितना से जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप सभी प्रैक्टिस करेंगे। सिलेबस का एक भी क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे और हो सके तो नोट्स ज़्यादा पढ़ाई करें। अगर आप सभी ने नोट्स बना रखा है तो नोट्स को पढ़ें। दो दिन बचा हुआ है, रिलैक्स रहें, हेल्दी रहें और यह डर जो है एग्ज़ाम का, एग्ज़ाम का डर हटाएं। अच्छा पेपर जाएगा, आपने तैयारी अच्छा किया है तो ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कैसे आप सभी लोग रिवीजन करेंगे, तुक्का कैसे लगाएंगे, अंतिम समय में क्या पढ़ेंगे, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें को आप सभी एनालाइज कर लिए हैं। फिर मिलते हैं एक नई उमंग के साथ नई वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद।